आपको बता दें कि बीतते समय के साथ साथ रोज नई उपलब्धियों को जिस तरीके से साझा किया जा रहा है, ऐसे में हर एक भारतवासी जानना चाहता है कि आखिर चंद्रमा पर है क्या कुछ। आज बात करते हैं उस सबसे पहले ऐतिहासिक तारीख से कि आखिर चंद्रमा पर लैंडिंग कब हुई और उसके बाद से अब तक वैज्ञानिकों ने और जो मिशन रहा है उसमें क्या कुछ हासिल किया जा चुका है। ऐतिहासिक तारीख की अगर बात करेंगे तो 23 अगस्त की वो तारीख जिसमें हर एक भारतवासी की नजर टिकी हुई थी कि आखिर चंद्रमा पर क्या इस बार मिशन सक्सेसफुल हो पाता है या फिर नहीं। 23 अगस्त की वो तारीख छह बजकर चार मिनट पर जब चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग होती है, हर एक भारतवासी का सीना गर्व से चौड़ा हो जाता है। उसके बाद से लगभग समय बीत चुका है, छह दिन का अंतराल पूरा हो चुका है और लगातार जिस तरीके से प्रज्ञान रोवर अपना काम कर रहा है और वैज्ञानिकों को तमाम वो संकेत दे रहा है जो ये बताता है कि आखिर चंद्रमा पर क्या कुछ है। ये सवाल पहले जहन में कई बार आते थे कि आखिर क्या चांद पर पहुंचना मुश्किल है, मुमकिन है या फिर चंद्रमा पर क्या कुछ है। लेकिन जिस तरीके से लगातार ये मिशन सक्सेसफुल हो रहा है और लगातार चंद्रमा से के माध्यम से संकेत भारत को मिल रहे हैं, वैज्ञानिकों को मिल रहे हैं, वो ये दिखाता है कि भारत नई उपलब्धियों को हासिल कर रहा है। ऐतिहासिक तारीख का हमने जिक्र किया, तेईस तारीख जिस तरीके से बताई गई, उसके बाद से लगभग छह दिन बीत चुके हैं और वैज्ञानिकों ने बहुत कुछ उन चीजों के बारे में बताया है जो चंद्रमा पर मौजूद हैं। आपको बता दें, वैज्ञानिकों के माध्यम से अब तक ये कहा गया है कि चंद्रमा पर सल्फर है, उसके अलावा ऑक्सीजन है और ऐसे कई सारे कण हैं जो भारत को विजय बनाता है। एक खास बात यह भी है कि चंद्रमा पर जिस तरीके से सॉफ्ट लैंडिंग हुई, भारत वो पहला देश बना जो कि दक्षिणी ध्रुव पर गहन अध्ययन कर रहा है। चौदह बात करते हैं कि आखिर अब तक इन छह दिनों के अंतराल में क्या कुछ चंद्रयान पर हासिल किया जा चुका है। उन सवालों का जवाब देखते हैं कि क्या चंद्रमा पर जीवन है या फिर नहीं। आपको बता दें कि अभी तक चंद्रमा पर जिस तरीके से रोवर प्रज्ञान जो है वो अपनी स्टडी कर रहा है, संकेत दे रहा है वैज्ञानिकों को, उसके माध्यम से अभी तक जो भी उपकरण वहां पर शामिल हुए हैं, यानी कि जो मिले हैं उनमें कणों की बात करें तो A one, C E A, M N, S I और इसके अलावा कई सारे ऐसे कण हैं जो कि खनिजों के बारे में संकेत देते हैं। यानी कि ना सिर्फ चंद्रमा पर ऑक्सीजन है, तापमान है, बल्कि खनिजों के वो सारे कण हैं जो कि देश को काफी ज्यादा गर्व की अनुभूति कराता है। अब खोज सिर्फ इस बात तक सीमित रह गई है कि क्या हाइड्रोजन भी चंद्रमा पर देखा जा सकता है। जी हां, अगर हाइड्रोजन की उपलब्धि होती है तो कहीं ना कहीं पर यह वाक्यांश बेहद ही सच होगा कि सिर्फ धरती पर ही नहीं बल्कि चंद्रमा पर भी जीवन है। हाइड्रोजन की खोज लगातार वैज्ञानिक कर रहे हैं क्योंकि सल्फर के साथ साथ तापमान, ऑक्सीजन की उपलब्धि चंद्रमा पर पूरी तरीके से सुनिश्चित की जा चुकी।